नमस्कार, चर्चा में आपका स्वागत है। मैं हूं विकास सिंह। ठंड का मौसम आ रहा है, हवा में प्रदूषण की मात्रा बढ़ रही है, अभी कोरोना का खतरा कम नहीं हुआ। ऐसे में ऐसे में हम कैसे बचाव करें, आने वाले दिनों में किस किस तरीके से अपना बचाव करें, जबकि कोरोना अभी चल रहा है और प्रदूषण में दिन ब दिन बढ़ोतरी होती जा रही है, हवा जहरीली होती जा रही है। आज हमारे साथ ही चर्चा में बहुत ही खास मेहमान हैं। हम सबसे पहले उनका आपसे परिचय करा देते हैं। हमारे साथ हैं डॉक्टर भरत राज सिंह, जाने माने वैज्ञानिक और पर्यावरणविद। आपका चर्चा में स्वागत है। सबसे पहले डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, आप हमने एक गंभीर विषय उठाया है।
नमस्कार नमस्कार।
सर्दियों का मौसम आने वाला है और कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है, कोरोना जारी है। जब तक दवाई नहीं है तब तक कोई ढिलाई नहीं बरतनी चाहिए। ऐसे में आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से पराली जलाने की दिन ब दिन घटनाएं आ रही हैं, सरकार उस पर सख्ती कर रही है और साथ साथ जो हवा जहरीली होती जा रही है, उत्तर प्रदेश के भी कई ऐसे शहर हैं जहाँ की हवा जहरीली होती जा रही है। पिछले साल के स्तर में इस साल में आप क्या देखते हैं और ऐसे में हमको क्या सावधानियां बरतनी चाहिए?
पहले तो मैं सभी को स्वागत करता हूं यहाँ पर <clears throat> जो भी दर्शक हैं। आ, कोरोना का जहाँ तक प्रकोप है, देखिए पिछले नवंबर से या फरवरी से ही कह लीजिए तो शुरुआत हुई थी और मार्च से इसका प्रकोप बढ़ा और बीच में हम लोगों ने ये पाया कि हमारे कोरोना के कारण जो उपाय किए गए, व्हीकल सारी बंद कर दी गई, सारे जितने हमारे मॉल थे वो बंद कर दिए, सारे दुकानें, तो एक लॉकडाउन की स्थिति में सब कुछ बंद रहा।
हम्म।
तो जब बंद रहा तो जो हमारा मुख्य कारक है औद्योगिकरण और दूसरा है वाहन, जो कि यही मुख्यतः है पर्यावरण में जो प्रदूषण फैला रहा, ग्रीन हाउस गैसें, हाँ, इसकी महत्वपूर्ण भूमिका।
उसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है।
तो उससे क्या हुआ, एक बड़ी अच्छी सी स्थिति ये पैदा हुई और पूरे विश्व में पैदा हुई, कोई हम यह नहीं कह रहे हैं।
जी। हम्म, हम्म।
अगर हम पिछले वर्ष का मतलब आंकड़े ले लें, मेरे पास आंकड़े हैं, कुछ आंकड़े हैं, मैं अभी दिखाऊंगा सभी जनता के लिए।
जी। जी।
तो लखनऊ में पिछले वर्ष जो हमारा नॉर्मल एक्यूआई होता है, हवा का लेवल प्रदूषण का, वो 50 के आसपास नॉर्मल होता है। 50 से 100 तक का थोड़ा सा साधारण माना जाता है, उसके बाद फिर एवरेज और फिर चार से पाँच से खतरनाक होता है।
जी जी।
तो पिछले साल अगर हम नवंबर की बात करें, 15 नवंबर के आसपास की बात करें, जो कि हम अक्टूबर में बीत चुका है, अब आज 16 तारीख को हम बात कर रहे हैं, तो चार सौ सड़सठ, आप सोचिए कि नौ गुना साधारण उससे।
जी जी, पंद्रह नवंबर। जी जी। नौ गुना जी।
लेकिन यही स्थिति हमने आंकड़े जब तैयार किए, अप्रैल में ये घट गया, अप्रैल में जाके सत्तानवे हुआ, मई में जा करके ये सत्तावन हो गया। मतलब हम नॉर्मल के करीब लखनऊ में हवा ले रहे तो अब बहुत सबको अच्छा लग रहा था कि भाई हवा में हाँ हाँ लॉकडाउन हाँ शुद्ध।
जिस समय लॉकडाउन था उस समय हवा बहुत शुद्ध हो गई थी।
और आज की स्थिति है अनलॉकडाउन वन शुरू हुआ, दो शुरू हुआ, तीन हुआ, अब तो पांचवें की तरफ हम लोग बढ़े हुए हैं।
जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो आज स्थिति ये है कि हम 124 से 301 पर पहुँच चुके हैं आप दिल्ली में, और लखनऊ में हमारा सत्तानवे से 100, लखनऊ में गोमती नगर में सत्तानवे है। अगर हम इसको ताल कटोरा इस तरफ जाते हैं तो ये 134 है। ये स्थिति है। इसी चीज को अगर हम दिल्ली की स्थिति देखें तो दिल्ली में पिछले बार चार सौ चौरानवे, हमारा चार सौ सड़सठ था, वो उनका पाँच सौ के आसपास था।
हम्म हम्म
और वही जाकर के वो पाँच सौ जो आपका मई तक इनका हुआ है वो घट करके नॉर्मल में तो नहीं आया, लेकिन एक एवरेज में एक सौ उनतीस और तीस के आसपास रहा। और जो अब जाकर के पुनः ये सेट हो गया 301 के आसपास, एयरपोर्ट और इन सब के जगह धौला कुआँ और यहाँ पर, और सबसे कम जहाँ पर कोई बस्ती ज़्यादा नहीं है वहाँ 124। लेकिन ये स्थिति हम इसी को एक नोएडा ले, तीन चार हम एग्जाम्पल देना चाहते हैं।
नोएडाबाद, नोएडा, गाजियाबाद और ऐसे महत्वपूर्ण शहर जहाँ पर औद्योगिक गतिविधियाँ ज़्यादा होती हैं।
हाँ, गाजियाबाद तो हाँ महत्वपूर्ण ज़्यादा होती हैं, या आप उसको ले लें तो 717 पिछले बार आप सोचिए कि गाजियाबाद नोएडा में था, मतलब दिल्ली से भी ज़्यादा।
जी। जी।
दिल्ली में तो भागदौड़ आदमी व्हीकल्स की है, यहाँ औद्योगिकरण भी है।
सीधे हम सांस भी लेते हैं तो हमको नुकसान पहुँच रहा है उससे सीधे।
हाँ, अब आप सोचिए, और जो कि 140 के आसपास ही हो पाया था वहाँ पर ड्यूरिंग लॉकडाउन।
जी। जी। होना चाहिए। जी। लॉकडाउन।
और आज स्थिति हम नोएडा की कह दें, फिर वही स्थिति है कि 146 मिनिमम है और 213 के आसपास पहुँच रहा है।
हम्म।
दिल्ली इस समय अधिकतम उस पर जा रहा है। दिल्ली के कंपैरिजन में हम लखनऊ को कह सकते हैं कि अभी भी लखनऊ जो है एक सौ चौंतीस पर है, लखनऊ दिल्ली से कम है। अब उसका आप ने ये जिक्र किया कि ये बीच बीच में पराली जलाना और आने वाला समय जो है दीपा दीपावली आएगी, हाँ तो हाँ तो इस इसका क्या असर है?
हम्म। आने वाला समय है जब दीपावली आ रही है, ऐसे में अपने यहाँ एक कल्चर त्योहार आते हैं। हाँ।
देखिए, मैं अभी इस उस पर जनता के सामने बराबर निरंतर आता रहता हूँ, और अगर ध्यान दें तो हम दो सौ दो हज़ार बारह से लेकर हम चौदह पंद्रह में ही ये कह रहे थे कि जब मौसम सेट होता है, मौसम सेट का मतलब मौसम में परिवर्तन होता है।
हम्म, बिल्कुल।
जैसे आप मान लीजिए इस समय बारिश का सीज़न तो ख़त्म हो गया, चाहे बारिश हुई कम हुई, बहुत कम हुई, लेकिन अब ठंडक का सीज़न आने लगा। तो हमारी स्थिति ये बनती है कि जो आसमान में चारों तरफ, विश्व के चारों तरफ जितना औद्योगिकरण है वो छत्तीस अड़तीस परसेंट उसी का कंट्रीब्यूशन है।
और व्हीकल्स का, वाहनों का जो है वो पैंतीस से सैंतीस परसेंट है। तो दोनों मिला के पचहत्तर परसेंट होता है और ये दोनों ठप हो गए।
दोनों मिला के पचहत्तर परसेंट हो जाता है। जी।
तो उसका असर ये हुआ कि पूरे आसमान में जो भी कण थे धीरे धीरे वो नीचे तो खत्म हो गए नीचे, लेकिन जो आसमान में बादलों के रूप में अभी छाए हैं, जब वो सेटल होता बरसात मतलब मौसम, तो आप देखते हैं कि कोहरा पड़ता है।
हम्म हम्म।
तो कोहरे के दबाव में वो धीरे धीरे नीचे आता और एक गैस चैम्बर बन, के रूप में बनता है, जो कि पिछले साल देखा।
नीचे आता है, नीचे आता है। जैसा कि पिछले साल हम लोगों ने देखा कि लखनऊ से लेकर दिल्ली तक एक बिल्कुल स्मॉग छाया रहा, स्मॉग,
और इसको हाँ हम पंद्रह से कह रहे हैं कि पानी स्मोक किसी से कहते हैं, और उसको पानी से आप अगर घरों के चारों छड़का तो हाँ, तो ये शुरू हुआ।
पानी का छिड़काव किया जाता है, पेड़ों पर छिड़काव किया जाता है।
मेरे कहने के बाद ये चीज़ें एक साल दो साल बाद ये शुरू हुआ। तो आज स्थिति ये बन रही है कि इस समय जब हम नॉर्मल से साँसें ले रहे थे, उससे जो बढ़ोतरी अब हो रही है ये और खतरनाक होने वाला है। कारण क्या कि अगर स्मोक, पराली जलाना एक टेम्परेरी फेज है, मान लीजिए महीने भर का है, आ, ये दीपावली आ गई महीने भर का है, लेकिन जो परमानेंट ऊपर एक लेयर बनी हुई है, मोटी लेयर का ये ग्रीन हाउस गैस की, जिसमें सल्फर डाइऑक्साइड है, नाइट्रस है, कार्बन कार्बन मोनोऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ये सब चीज़ें इतनी खतरनाक है, जब नीचे आ जाती हैं तो आप देखिए सांस लेना मुश्किल है। सांस लेना मुश्किल, कोरोना के क्या वो है।
बिल्कुल बिल्कुल। अब इसका असर जब सांस लेना मुश्किल हो रहा है, ऐसे में जिस तरीके कोरोना का प्रकोप चल रहा है, ऐसे में ठंड में इसका क्या प्रकोप बढ़ सकता है, हमें क्या सावधानियां बरतनी चाहिए?
हाँ हाँ, अब मैं इस पर थोड़ा जिक्र कर लूँ।
बिल्कुल बिल्कुल, इसमें बिल्कुल प्रकाश डालिए, बहुत महत्वपूर्ण विषय है ये हमारा आज का।
हाँ हाँ, अब देखिए ये इतना महत्वपूर्ण है कि आप अक्सर देखते होंगे जब जाड़े का मौसम सेट होता है, अक्सर नई नई बीमारियां तो नहीं, लेकिन सबके कहीं न कहीं जुकाम, खांसी, फीवर ये सब होने लगता है।
जी।
और उसका कारण क्या है कि हमारे लंग पर वो जाकर के एक इफेक्ट आता है और लंग में हवा ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं। अब उसके अंदर जब अगर इससे जुकाम और उससे जकड़न हो जाती है तो उतना हम ऑक्सीजन स्टोर नहीं कर पाते, सांस लेने में हमें दिक्कतें बढ़ जाती हैं। ये एक नॉर्मल, हर बिना कोरोना बिना उसके भी ये नॉर्मल हुआ करता था। आज कोरोना का जो प्रकोप है उसमें अगर ये चीज़ हो गई और आप कमज़ोर पड़ गए, आपके इम्यूनिटी हो गई कम है,
इम्यूनिटी हमारी कमजोर अगर है, और उन लोगों की कमजोर रहती है जो सांस के मरीज हैं, अस्थमा के मरीज हैं, बिल्कुल दमा के मरीज हैं, उनके लिए दिक्कत ज़्यादा हो सकती है।
सांस के मरीज हैं, दमा के मरीज हैं, ये खतरनाक बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए कहा गया है कि वो सुबह निकले ना जब तक कि सूरज की रोशनी न पड़ जाए और कोहरा हमारा छंट ना जाए।
हम्म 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 बिल्कुल। आमतौर पे हमारे बुजुर्ग हैं, सुबह टहलने की आदत होती है, उनकी दिनचर्या में होता है।
तो हाँ, तो अगर कोहरा छंट ना गया तो टहलना बिल्कुल वर्जित है इसमें, नहीं तो इससे और वो उसमें जो हमारा प्रेशर पड़ के एक गैस चैम्बर बना, उससे बहुत ही ज़्यादा फिर को
हाँ, टहलना बिल्कुल वर्जित है। बिल्कुल, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ बता रहे हैं डॉक्टर सिंह कि इस समय अगर आगे स्मॉग ज़्यादा होता है तो आप लोग सुबह सुबह जब टहलने के लिए जाते हैं तो उसमें थोड़ी सी सावधानी बरतें, उस समय ना निकले घर से बाहर।
जी जी जी।
तो बिल्कुल इसके आगे और क्या सावधानियां बरतने वाली हो। और ये जो स्मॉग होता है खाली पानी के छिड़काव से जाता है, या इसमें जो सरकारें कर रही हैं वो तो अपना काम कर ही रही हैं, उसमें आम जनमानस मिलके क्या कुछ सहयोग कर सकता है, घर में अपने पेड़ लगा सकता है, क्या कुछ किया जा सकता है?
हाँ हाँ या अब अब आ जाइए मूल उसका कारण क्या बना।
हम्म
मूल कारण देखिए जनसंख्या है, इसको आप कंट्रोल करना बड़ा वो है, पूरे वर्ल्ड की जनसंख्या, देश की अपने प्रयासरत किया जा सकता। चाइना ने 160 से एक सौ सैंतीस चालीस के लिए, तो वो ये इशू है, लेकिन वर्ल्ड वाइड आप इस पर बहुत कंट्रोल नहीं कर सकते, ये ग्रोथ बढ़ती जाएगी।
जी।
लेकिन जो हमने फॉरेस्टेशन ख़त्म किया, जो पेड़ पौधों को ख़त्म किया, आज भी वो जहन में उन लोगों में आने वाली जनरेशन में ये जहन में नहीं कि पेड़ हमें जो है वो ही ऑक्सीजन देते हैं। हमारी जो नीड है चार पाँच लाख रुपए का तो आप ऑक्सीजन ले लेते हैं, बताइए आप सात आठ लाख रुपए का आप ऑक्सीजन ले लेते हैं और इतने गैलेंस आप ऑक्सीजन डेली महीने का आप वर्कआउट कीजिए तो इतना आ जाता है।
हम उसके बदले में क्या देते हैं? बिल्कुल।
तो वो ऑक्सीजन पेड़ पौधे आपको देते हैं, उनकी क्या खुराक है? अब इसको एक ढंग से आप समझने की कोशिश कीजिए।
बिल्कुल।
उनकी खुराक ये है कि जब दिन में थोड़ी सी रोशनी होती है तो ये जितना कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड या ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं वो उनका एक रिएक्शन उसके साथ शुरू हुआ सन की रेज से, तो वो पानी की बूंदें बना देते हैं, ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, कार्बन के छोटे छोटे कण, कार्बन डिटेक्ट हो जाता है उसमें, तो कार्बन के छोटे छोटे कण जहां वो पानी की बूंदें टपकेंगे उनके पत्तों पर, तो उस कण जो उस पत्तों पर पहुंच जाएंगे, पत्तों के रेशे के थ्रू आसमासिस प्रोसेस से जड़ों से नीचे चले जाते हैं कार्बन।
बिल्कुल।
आप लाखों साल में देखेंगे बड़े बड़े हार्ड कोक बनते, जहां फॉरेस्ट रहा होगा पुराना, वहां पर बड़े बड़े, हाँ, तो अब ये नेचर ने, हाँ, ये ये नेचर ने, प्रकृति ने अपना एक सारी व्यवस्था कर रखी थी।
स्वच्छ पर्यावरण में पेड़ों की, जंगलों की अपनी अहम भूमिका है। बिल्कुल।
पहले लोग रहते भी थे तो या तो नदियों के आसपास रहते थे, या वो ज़्यादा से ज़्यादा नदियों के पास उनको सारी सुविधाएं, हवा का मूवमेंट और सब चलता था, या जहाँ पेड़ पौधे जंगलात हों वहाँ पर लोग रहते थे, तो वहाँ से उनको लकड़ियाँ मिल जाती थी।
बिल्कुल।
लकड़ियाँ जलाने के लिए जो सूखी लकड़ी, देखिए उसमें भी एक अपना साइक्लिक ऑर्डर है।
साइक्लिक आर्डर पेड़ पौधे जहाँ होंगे कुछ पेड़ सूखेंगे कुछ नए पेड़ उपजेंगे कुछ तो उनको खाद भी उन्हीं पत्तों से बनती है पेड़ सूखते हैं दूसरे ले भी जाते हैं तो उन पेड़ों का कटान भी होती है खाली हो जाते हैं जगह मिलती तो और जो पेड़ नए हैं वो तैयार होने लगते हैं।
हम्म।
तो हम लोगों का अब ये हो गया कि पेड़ जब कम हुए ग्रीन हाउस गैसेस का कवरेज का एक रूल है।
पेड़ जब कम हुए। हम्म।
वो रूल ये है कि हम अगर 30 परसेंट से ग्रीन कवरेज कम है मतलब क्षेत्रफल का 30 प्रतिशत आपका जंगल होना ही चाहिए मिनिमम।
बहुत महत्वपूर्ण है, इसको लगाना ही लगाना है, नहीं तो फिर विपत्ति आएगी प्राकृतिक।
हाँ नहीं तो आप विपत्ति आएगी इसके लिए आप हम सब लोग तैयार रहें कोई न कोई रोग व्याधा जो हो रही है और लोगों में इतना ज़्यादा चेतना होने के बावजूद दवाएँ ले रहे हैं तो केवल यह दोहन क्या और हाँ।
हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल, मनुष्य ने ही प्रकृति का दोहन किया है और उसकी सजा उसको मिल ही जाती है। ऐसे में हम लोगों को विशेष सावधानियाँ बरतनी चाहिए और प्रकृति के साथ कोई खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। आने वाली हमारी जो पीढ़ी है उसको हम क्या दे रहे हैं, हमें आज ही उसे निर्धारित करना होगा।
जी।
जी तो पेड़ लगाना अगर हम अभी से चालू करते हैं, आमतौर पे देखा गया है गांव में तो पेड़ लग जाते हैं, लेकिन अगर शहर के लोग उसमें अपनी भागीदारी करना चाहें तो क्या अपने छोटे-छोटे गार्डनों में जो पेड़ लगाते हैं उससे भी कुछ राहत मिलेगी इस पॉल्यूशन में, क्योंकि आसपास पूरे एरिया में स्मोक फैलता है जब।
जी। जी जी। जी। जी जी। देखिए ये बहुत ही अच्छी बात आपने एक प्रश्न उठाया है। हमें तो ये भी है कि अगर हम छतों पर भी ग्रीनरी डेवलप कर लेते हैं तो उससे भी एक तो वातावरण शुद्ध होने लगता है। बहुत सी चीज़ें हैं वो नहीं है वो उसकी किरणें उस पर आने उसकी बूंदें आने लगती हैं। वो आ, सूरज की रोशनी पड़ते वो भी ऑक्सीजन निकालने लगता है। लेकिन बेहतर तो यही है कि हमारे जितने पार्क हों खुली जगह जहाँ हो जहाँ कोई ऐसा नहीं है उसमें पेड़ लगाएँ। देखिए पेड़ का एक प्रोसेस है। पेड़ एक दिन आप जंगली पेड़ लगा देंगे नहीं। हमारा कहना है कि हम फलदार पेड़ लगाएँ। जिनका जीवन जो है सत्तर अस्सी साल सौ साल तक के पेड़ हैं।
बिल्कुल।
पीपल है गूलर है बरगद है आम है हाँ हाँ सैकड़ों हज़ारों साल चलता रहता है और आम और ये सब फल देते रहते हैं पब्लिक उसके लालच में जाती है उसको करती है।
पीपल और बरगद की उम्र तो सैकड़ों साल हजारों साल होती है। बिल्कुल।
हमारे यहाँ व्यवस्था भारतवर्ष में ऐसी थी हर चीज़ों की पूजा का व्यवस्था थी कि उसको छेड़ो नहीं प्रकृति हाँ हाँ
हम्म। बिल्कुल, पीपल और बरगद को हमारे यहाँ हमारे पूर्वजों ये कह के गए हैं कि उसको मत काटिए, नहीं तो आपको दिक्कत होगी इससे, और तमाम तरह की भावनाएं जोड़ रखी हैं।
हाँ हाँ दिक्कत होगी और उनको भावनाएँ जोड़ रखी और उसको डराया जाता था कि नहीं हाँ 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 चौबीस घंटे आपको ऑक्सीजन देते हैं और पेड़ का ये भी कहा गया था कि गांव में एक दो पीपल लगाना ज़्यादा ना लगाना क्योंकि एक तो पीपल में आवाज़ होती है जहाँ थोड़ा थोड़ा सा तो लोगों को डर भय रात में उससे होने लगता था कि भाई इसको डराया गया है तो डर भय उससे कि इसमें क्या होगा प्रेत आत्मा आ जाती है फला।
और वो 24 घंटे, यही दो ऐसे पेड़ हैं जो 24 घंटे ऑक्सीजन देते हैं। हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अगर पीपल के पेड़ लगातार आप लगा दिए और जंगल में कहीं ऐसे तो इतनी ऑक्सीजन जरा से भी चिंगारी हो गई वो तो जलने लगेगा।
तो पीपल उतना ही लगाएँ जितनी उसकी रिक्वायरमेंट, और पेड़ लगाएँगे तो उसमें एक नॉर्मल स्टेबल स्टेबलाइज रहता।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
पीपल में हमेशा चौबीसों घंटे ऑक्सीजन निकलती रहती है।
हम्म।
और सबसे बड़ी चीज़ है, एक दो चीज़ों में मैं आपको जिक्र करूं, मैं तो अध्ययन करता रहता हूँ।
बिल्कुल। इस दौरान लंबा अध्ययन रहा होगा कोरोना काल में।
हम हाँ कोरोना का, और बल्कि हम तो कुछ किताब भी लिख रहे हैं योग से संबंधित, अपने वैदिक पुराना।
हम्म। जी। अच्छा, ये ये सब चीजें अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगी।
हाँ हाँ बहुत बहुत महत्वपूर्ण है।
इसके इसको दिनचर्या में अभी आने वाले दिनों में लाना चाहिए।
हाँ हाँ लाना चाहिए।
खासतौर से प्राणायाम अगर आप करते हैं तो आप अच्छे से रहेंगे।
हाँ अब उसका असर यह है कि मैं दो तीन बार चेक करा चुका हूँ कि कोरोना का, मैं मेरा निगेटिव रहता है।
हम्म।
अभी बाबा रामदेव जी ने कोलिन और एक उन्होंने सारा वो बना रखा है, तो लोगों ने कहा आप भी रख लीजिए, आप भाई पचहत्तर साल के आसपास के यंग हैं तो आपको <laughs> जरूरी है।
बिल्कुल।
मैं अपने को यंग ही कहता हूँ। तो तो हाँ तो हमने देखा उस अणुतेल को डालने में कोई असर ही नहीं हुआ।
बिल्कुल, और आप यंग ही हैं। जी।
मतलब उसमें कोई और लोग कहते हैं उनको डालिए तो आपको छींकें आएंगे, तो इतनी क्लीननेस है।
ये तमाम सारी बातें रहती हैं, ब्रांडिंग लोगों की है अपनी अपनी।
हाँ, तो इसका कारण केवल है कि अगर प्राणायाम और आसन और इन सब चीज़ों को आप ध्यान करते हैं तो बहुत सी चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण, ये हमारे पौराणिक उसमें था।
हम्म। हम्म।
मैं अपने उससे फिर पुनः अपने उस पर आ रहा हूँ।
शोधों में कहा गया है कि अगर आप प्राणायाम करते हैं तो आपके शरीर में जो ऑक्सीजन लेवल है वो बराबर बना रहता है।
हाँ,
जो ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ख़ास तौर से इस कोरोना में अगर सबसे ज़्यादा है ऑक्सीमीटर, इसीलिए कहा गया है कि हर समय आप अपना ऑक्सीजन लेवल चेक करते रहिए अगर कोई आपको दिक्कत है।
अब मैं मैं हाँ हाँ अब
और अगर आप प्राणायाम करते हैं नियमित रूप से तो बरकरार रहेगी, ऑक्सीजन लेवल आपका शरीर में बेहतर बना रहेगा।
जी जी हाँ जी जी जी। अब मैं आपको अपना एक अनुभव बताता हूँ कि आप ये समझिए कि हम ऐसा अनुभव कर रहे हैं कि अगर आप योग प्राणायाम और करें तो आपके जो एनर्जी लेवल है उसमें कमी नहीं।
जी। बिल्कुल।
ये जो आप खाना खाते हैं ये शौकिया सारी चीज़ें हैं, आप पेट बढ़ने और उसके लिए करते हैं, अदरवाइज आपकी एनर्जी लेवल इतनी हो जाती है खाने की बहुत कम ज़रूरत होती है।
हम्म।
उम्र का तकाजा अलग बात है क्योंकि और शारीरिक विकास नहीं हो रहा, लेकिन जितनी आवश्यकता है आपको वो आपको इनसे आ जाता है। फिर पुनः हम उस पर आते हैं अपने
डॉक्टर साहब, हम इस पे भी जानना चाहेंगे जो हमारा बेहद ही महत्वपूर्ण विषय है।
हाँ हाँ
मार्च से कोरोना संक्रमण चालू होता है, इसके बाद हम पूरी गर्मी रहता है और बारिश का सीजन भी जो निपट चुका है, अब हम ठंड ने दस्तक दे दी है।
जी जी हाँ जी जी
ऐसे में आप कोरोना के इस रूप को क्या देखते हैं? क्योंकि जब कोरोना आया था तब साल की शुरुआत हुई थी और ठंड लगभग जा चुकी थी, जा रही थी, और अब ठंड आने वाली है।
हाँ जी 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 जी
ठंड में किस तरीके से देखते हैं? विभिन्न वैज्ञानिकों की इस पर लगातार नजर रही है, आपका शोध क्या कहता है इसमें?
जी जी। मेरा देखिए, मैं इस पर एक लेख लिख चुका हूँ, भेज भी दिया हूँ, हो सकता है एक आध दो दिन में इसका आए।
हम्म। हम्म।
हमें ऐसा महसूस होता है कि हमारी स्थिति अगर ठंड जैसे सेट हो रही और पराली या तो ये आपका दीपावली का है, उसके जस्ट बाद ये कहीं न कहीं ये विस्फोट की तरफ फिर बढ़ने की गुंजाइश है।
बिल्कुल सावधान रहने की ज़रूरत है आप।
हाँ, सावधान रहने की ज़रूरत है। अपने को पहले से इसको कोशिश ये करना चाहिए कि अपने को हम लोग संयमित करें और सा, सारी सावधानियां जितनी भी होती हैं वो उसको आ, आ, कोरोना के लिए मास्क लगाना, दूरी बनाना, ये सब चीज़ों को हमें प्रयोग में बरकरार रखना, प्रयोग में लाना है।
जी। बरकरार रहना है। हम्म।
और जहाँ तक हो सके हमेशा इसमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इस पीरियड में घरों के आसपास फूल पौधे तो लगाएं ही लगाएं, पेड़ों का संख्या बढ़ाएं बढ़ाएं, लेकिन इस धुंध में अगर पानी का छिड़काव, देखिए शहर में नगर पालिका से आप उम्मीद कर रहे हैं या किसी से उम्मीद कर रहे हैं तो आप उनकी सीमित संसाधन है, लेकिन प्रत्येक व्यक्ति अपने घर के आसपास छिड़काव करके अगर उस धुंध को नीचे ले आ सकता है तो आपका वो विस्फोटक स्थिति से काफी बचाव होगा।
बिल्कुल। हम्म। सब लोग अपनी भागीदारी करें, मिलजुल कर।
हाँ।
आप कुछ नहीं तो अपने आसपास, घर के आसपास जो पेड़ है वहाँ पे पानी का छिड़काव अभी से करना चालू कर दें, क्योंकि नवंबर में अगर कोई अगर और ज़्यादा गंभीर स्थिति आती है उसके लिए हम अभी से तैयारी करके रहें तो हो सकता है वो स्थिति हमारे लिए ना आए, ये बेहतर रहेगा हमारे लिए।
जी। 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 जी।
लेकिन इस दौरान जो सांस के रोगी हैं, जो अस्थमा दमा जिन लोगों के हैं, या हमारे बुजुर्ग या हमारे जो छोटे बच्चे हैं, कोरोना का असर आपको लगता है ठंड में उनके ऊपर कुछ ज़्यादा पड़ सकता है, क्योंकि अनलॉक फाइव में हम लोग प्रवेश कर चुके हैं।
जी। जी। जी जी जी।
हमारे प्रधानमंत्री जी ने जन आंदोलन भी इस बात को लेकर चालू किया है कि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं।
जी।
बाजारों में लोग अक्सर ये करते हुए ढिलाई नजर आ जाते हैं, लोग मास्क सही से नहीं पहनते हैं, इसलिए आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि आप मास्क सही से पहने, नाक के ऊपर पहने, बराबर हाथ धुलते रहें, एक शारीरिक दूरी का पालन करते रहें।
जी। जी।
ये बेहद ही महत्वपूर्ण चीज़ है। और आने वाले ठंड के दिनों में जब माना यह जा रहा है, कई वैज्ञानिकों ने अपनी आशा व्यक्त की है कि इसका खतरा और बढ़ सकता है, ऐसे में हम लोग क्या एहतियात, क्या सावधानियां बरत सकते हैं?
जी।
क्योंकि अगर हम अगर बाहर जाते हैं, मॉर्निंग वॉक करने के लिए जाते हैं, तो सुबह सुबह ये भी रहता है कि खासतौर से हम पिछले साल के अगर कई आंकड़े देखें जो स्थिति बनती जा रही है, ऐसे में हवा जहरीली भी हो सकती है।
हम्म।
तो ऐसे में हम लोग क्या कुछ अपनी दिनचर्या कैसे ढाल सकते हैं?
देखिए, हमें ये लगता है कि हम लोग कुछ चीज़ों को नियमतः नहीं कर रहे हैं। मास्क लगाने का ये मतलब नहीं कि घर में बैठे हैं और दूरी क्या, लोग अपने अपने कमरों में बैठे हैं या कहीं भी बैठे हैं, अगर छः फीट की दूरी है तो कोरोना कूद के नहीं जाएगा।
कोरोना कूद के नहीं जाएगा, बिल्कुल।
आए और दूसरा, हाँ जरूर।
दो गज की दूरी इसलिए बहुत जरूरी है।
अब उसमें मास्क लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। लोग क्या करते हैं, गाड़ी में बैठे हुए हैं, पैसेंजर कोई और नहीं है, वो मास्क लगाए हुए हैं, तो आप ऑक्सीजन जो इनहेल करना चाहिए वो भी ऑक्सीजन नहीं ले रहे हैं। तो एक तो ये ये सबके जहन में आना चाहिए कि भाई हमें जब बाजार जा रहे हैं, जहाँ पर भीड़ भाड़ है, उस जगह मास्क हर हालत में लगाना बहुत ही ज़रूरी है।
हम्म हम्म हम्म।
और हाँ, आप उससे अगर आपको है, मान लीजिए आप टहल रहे हैं, पार्क में हैं, उस पार्क में अगर कोई है ही नहीं,
हम्म। अकेले, अगर आप अकेले पार्क में मॉर्निंग वॉक करने के लिए निकले या इवनिंग वॉक करने के लिए निकले हैं,
हाँ, तो आप, आप उसको, हाँ, उसको हटा करके ऑक्सीजन खूब ग्रहण कीजिए। आप ऑक्सीजन के लिए ही तो आपको ज़रूरत है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो एक तो इसमें दूसरा ये कि अभी हम जो कह रहे थे कि हमारे लिए ग्रीन कवरेज, ग्रीन कवरेज क्या है कि पेड़ पौधों की संख्या कितने परसेंट होनी चाहिए।
हम्म हम्म।
अगर इस आंकड़े को हम उत्तराखंड को अलग कर देते हैं तो हमारी तो स्थिति बड़ी खराब है।
इसका असर बिल्कुल। हम्म हम्म।
उत्तराखंड रहने पर भी हम 22 परसेंट तेईस परसेंट पर थे और वहाँ के जंगलात तो अब और वो पहाड़ियाँ चली गई, हम तो 10 परसेंट से भी नीचे हैं। तो हमारे यहाँ प्रदेश जो है इसमें बहुत आवश्यकता और माननीय हमारे मुख्यमंत्री जी देखिए पिछले बार 10 करोड़ पेड़ों का लक्ष्य रखा, लेकिन इसमें, इसमें अपनी भागीदारी भागीदारी होनी
सिर्फ इसमें बिल्कुल बिल्कुल इसमें सरकारों पर डिपेंड नहीं रहा जा सकता है। इसमें हर व्यक्ति की अपनी एक जिम्मेदारी, अपनी भागीदारी है, उसका परिवार है, वो अपनी आने वाली पीढ़ी को क्या दे सकता है ये उसे तय करना होगा, क्योंकि आने वाले दिनों में जिस तरीके के हमारे समय आ रहा है, जलवायु परिवर्तन को अगर हम बात करते हैं, गर्मियों में पानी बरसने लगता है, ज़्यादा से ज़्यादा गर्मी होती है, ज़्यादा से ज़्यादा बारिश हो जाती है, ठंड का प्रकोप ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ जाता है।
जी जी जी।
ये भी जलवायु परिवर्तन का ही असर दिखता है। ऐसे में हम लोग अभी से अगर नहीं चेतेंगे तो हमारे आने वाली पीढ़ियों को हम क्या देके जाएंगे। डॉक्टर साहब, इसमें आप क्या कहते हैं, जलवायु परिवर्तन के कारण ही ऐसा हो रहा है? क्योंकि हमने जब से देखा है कोरोना संक्रमण काल से लोग कह रहे थे जब गर्मी ज़्यादा आ जाएगी तो बेहतर रहेगा, लेकिन लगातार मौसम में बारिश लगातार होती रही।
हाँ।
ये सब कारण क्या है इन, इन कारणों के पीछे?
देखिए, मैं जलवायु परिवर्तन पर हमने काफ़ी अध्ययन किया है और उन्नीस सौ पंचानवे से ही हमने ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन पर अध्ययन मैंने किया और विश्वव्यापी हमारे पहचान भी बनी हुई है, क्योंकि नासा भी हमारे जो भी अनुसंधान है कुछ पत्रों पर उस पर अपने वेबसाइट पर भी लगाया है।
हम्म।
और हमने देखा कि 2011 में 12 में नॉर्थ पोल पर आइस मेल्ट कर रही है। ये हमारे लिए एक बड़ी ताजुब, जब 30 परसेंट उसमें से आइस ख़त्म हो दिख रही थी 77 के सापेक्ष में देखा तो वो नासा का डाटा था, मेरा कोई अपना डाटा नहीं था।
बिल्कुल
मैं तो उसको इंटरपोलेट करता हूँ, उस डाटा को उसके साथ कोशिश करता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
उसके बाद जब मैंने देखा, हाँ, उसके बाद हमने प्रोजेक्ट किया, जो मैं कहना कि जलवायु परिवर्तन इतनी स्थिति बिगड़ेगी कि 2013-14 से अमेरिका पहले इफेक्टेड होगा, उसके बाद पूरी दुनिया में इसका असर है।
उस उन्हीं सब चीज़ों का असर अब धीरे धीरे बढ़ रहा है प्रकृति में। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। पूरी दुनिया इसमें अपनी भूमिका अदा करेगी, तभी बात आगे बनेगी।
हाँ जी
और हम सब लोग हमारे आसपास के जो भी जगह हैं वहाँ हम लोग इतना कुछ कर सकते हैं, कुछ नहीं तो हम लोग पेड़ लगा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगा सकते हैं। ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात होगी, हम प्रकृति को क्या दे रहे हैं। आज इस महत्वपूर्ण विषय पर आपने हमारे साथ चर्चा की, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार।
नहीं नहीं सभी पर।
तो इसी उम्मीद के साथ कि आने वाले दिनों में जो ठंड की सीजन आ रहे हैं, त्यौहार आ रहे हैं, आप सभी लोग अपना ख्याल रखेंगे, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। मास्क लगाए रहें, शारीरिक दूरी का पालन करें और समय समय पर हाथ धुलते रहें, ये बेहद ही जरूरी है। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। नमस्कार।